Hello friends, आज के इस क्लास में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत करते हैं। फ्रेंड्स, आज के इस क्लास में हम लोग पढ़ेंगे Water tube boiler, या इसे हिंदी में बोला जाता है जल नलिका बॉयलर। यानी Water tube boilers क्या होते हैं, इसका डायग्राम कैसे बनाया जाता है और इसके क्या-क्या स्पेसिफिकेशन होते हैं, यानी इस बॉयलर के क्या-क्या विशेषताएं होती हैं, इन सारे टॉपिक को आज के इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, यदि आप लोग बॉयलर्स के और सारे वीडियो नहीं देखे हैं तो आप लोग इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से जाकर आप उस वीडियो को देख सकते हैं, क्योंकि इसके पहले हम लोग काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक जो बॉयलर्स का है उसे discuss कर चुके हैं। बॉयलर क्या होते हैं, बॉयलर का उपयोग क्या होता है, क्लासिफिकेशन ऑफ बॉयलर्स क्या है, fire tube boiler क्या है, तो इन सारे चीज़ों को हम इसके पहले वाले वीडियो में discuss किए हैं। यदि आप लोग नहीं देखे हैं तो जा करके देख सकते हैं प्लेलिस्ट से या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से। चलिए आज के टॉपिक को हम लोग discuss करेंगे। जो आज का टॉपिक है वह है Water tube boiler, या हिंदी में जल नलिका बॉयलर भी बोला जाता है इसे। तो देखिए, इस बॉयलर को पहले डिफाइन करेंगे कि Water tube boiler होता क्या है। तो देखिए फ्रेंड्स, इस बॉयलर में ट्यूब के अंदर, यानी जो ट्यूब्स होंगी इस बॉयलर्स के अंदर, उस ट्यूब्स के अंदर क्या होगी, पानी फ्लो करेगा। इन ट्यूब्स के अंदर पानी फ्लो करेगी और ट्यूब्स के चारों तरफ बाहर, यानी ट्यूब्स के सरफेस पे बाहर की साइड में जो होगी वो हॉट गैसेस फ्लो करेंगी, जैसा आप लोग डायग्राम में देख सकते हैं। जो ब्लू कलर की दिखाई गई है वह क्या है, ये सारी ट्यूब्स हैं, और जो रेड कलर की यहाँ पर दिखाई जा रही है ये हॉट गैसेस इसके कंटेक्ट में फ्लो कर रही हैं। तो इस बॉयलर को आप कैसे डिफाइन करेंगे, कोई पूछ देगा Water tube boiler किसे कहते हैं, तो आप बोलेंगे Water tube boiler एक ऐसा बॉयलर होता है जिसमें क्लोज्ड वेसल के अंदर जो ट्यूब्स होंगी उस ट्यूब्स के अंदर वाटर फ्लो करेगा और ट्यूब्स के बाहर उस क्लोज्ड वेसल में ही ट्यूब्स के कंटेक्ट में बाहर के साइड में जो होगा हॉट गैसेस फ्लो करेंगी। अब क्या होगा, कैसे जो हमें स्टीम प्राप्त करना है, कैसे हम स्टीम प्राप्त करेंगे। तो ये जो देखिए, सबसे पहले ये जो ब्लू कलर की लाइंस दिखाई गई है, इस लाइंस में या इस क्लोज्ड वेसल में आप लोगों को पता ही है जो बॉयलर होता है एक बंद पात्र होता है। उस बंद पात्र के अंदर ये बहुत सारी ट्यूब्स लगी होती हैं और इसमें कुछ खाली स्पेस भी होता है ट्यूब्स के बाद। तो क्या होगा वाटर ट्यूब में, तो Water tube boiler में यहाँ से जो है वाटर को फीड कराया जाएगा इस ट्यूब्स के अंदर जो ब्लू कलर की लाइंस दिखा रही हैं।
ये सारी यही सब चारी सारी क्या है, बॉयलर्स की दीवारें हैं जो रेड कलर की बाउंड्री की तरह दिखाई गई है। इसमें अंदर ट्यूब्स लगी हैं, ट्यूब्स के अंदर वाटर को फीड किया जाएगा और यहाँ पर फर्नेस लगा हुआ है। इस फर्नेस के थ्रू हॉट गैसेस को जनरेट किया जाएगा। ये हॉट गैसेस बिजली से भी जनरेट हो सकती हैं, कोयले से जनरेट हो सकती हैं, जिसको जलाने पर जनरेट होगी। यहाँ पर मान लीजिए तेल भी हो सकता है, डीजल, पेट्रोल या कोई भी तेल है जिससे हम हीट जनरेट कर सकते हैं। अगर कोयला होगा तो कोयला को रखने के लिए यहाँ पर एक जाली लगी होती है जिसे ग्रेट बोला जाता है। इस जाली के ऊपर कोयले को रखा जाएगा। साइड में एक फैन लगा होता है, इस फैन के थ्रू एयर को इस कोयले को जलाने के लिए चलाया जाता है, जिससे जब हवा आएगा तो तेजी से कोयला बर्न करेगा। अब देखिए, जब मान लीजिए यहाँ से हम कोयला जलाते हैं तो यह कोयला जलेगा तो हॉट गैसेस जनरेट होंगी। इस हॉट गैसेस को जनरेट होने के बाद इस ब्लू लाइन वाली पाइप्स में जो होंगी पानी भरी होंगी। इस पानी के कंटेक्ट में जब हॉट गैसेस आएगा तो पानी न, नलिका के अंदर फ्लो हो रही है। यह नलिका के अंदर पानी क्या होगा, गर्म होगा और गर्म होने के बाद एक निश्चित टेम्परेचर के बाद यह पानी जो होगा स्टीम में कन्वर्ट होने लगेगा और जब स्टीम में कन्वर्ट होगा तो यह डोम पाइप के थ्रू हाई प्रेशर स्टीम में प्राप्त होगा और इस स्टीम को हम अपने जो भी यूज होगा उसके अनुसार हम लोग यूज कर लेंगे। अब देखिए क्या होता है, जैसे मान लीजिए हॉट गैसेस इस पाइप्स के संपर्क में आने के बाद इस हॉट गैसेस का भी कुछ टेम्परेचर गिर जाएगा और ये टेम्परेचर गिर जाएगा तो वे यह जो होगा वेस्ट हॉट गैसेस हो जाएँगी, जिसको हम चिमनी के थ्रू बाहर निकाल देते हैं जब यह यूजलेस हो जाता है। हमारी जो कार्य है वह पूरी हो जाती है और हॉट गैसेस का टेम्परेचर गिर जाता है तो यह स्मोक स्टैक में इकट्ठा करके इसे चिमनी के थ्रू बाहर निकालते रहते हैं। तो इस तरह जो हमारी वाटर ट्यूब बॉयलर्स की है वह प्रोसेस है ड्राइंग के लिए। यह डायग्राम से ऐसा प्रोसेस होता है। अब इसके जो स्पेसिफिकेशन है बॉयलर्स के जो विशेषताएं हैं उसे हम लोग देखेंगे कि वाटर ट्यूब बॉयलर्स के क्या-क्या विशेषताएं हैं। तो सबसे पहले देखिए, आप लोग जो भी विशेषता है इसे आप लोग पॉइंट करके नोट करेंगे तो काफी अच्छे से याद होगा। देखिए जो पहला पॉइंट है वह वाटर ट्यूब बॉयलर से हमें ज़्यादा स्टीम प्राप्त होती है फायर ट्यूब बॉयलर की अपेक्षा। आप लोगों को बताए भी थे जो फायर ट्यूब बॉयलर होता है वह कम प्रेशर पर बॉयलर को जनरेट करता है, कम मात्रा में स्टीम को जनरेट करता है, लेकिन वाटर ट्यूब बॉयलर ज़्यादा प्रेशर पर और ज़्यादा स्टीम जनरेट करने के लिए यूज किया जाता है। यहाँ पर भी हाई प्रेशर स्टीम की रिक्वायरमेंट होती है, वहाँ पर वाटर ट्यूब बॉयलर का यूज किया जाता है। जहाँ पर हाई प्रेशर स्टीम का जरूरत होगा वहाँ पर वाटर ट्यूब बॉयलर का यूज किया जाता है। Next point, water tube boiler की दक्षता 90% तक होती है, यानी जो इसकी इफिशियंसी है, दक्षता जो है वह 90% तक होती है वाटर ट्यूब बॉयलर की। ये बहुत बड़ी इसकी क्वालिटी है।
नेक्स्ट है Water tube boiler की जो भाप उत्पादन क्षमता है वह लगभग 450 टन पर आवर्स के हिसाब से यह स्टीम को जनरेट करता है। नेक्स्ट पॉइंट है वाटर ट्यूब जो बॉयलर होता है इसका यूज बड़े बिजली प्लांट में किया जाता है, जहां पर बहुत बड़ा बिजली का प्लांट लगा होगा, बिजली को जनरेट करने का कार्य किया जाता है, वहां पर वाटर ट्यूब बॉयलर्स का यूज किया जाता है। आप लोग देखे भी होंगे कि बहुत बड़े-बड़े बॉयलर्स होते हैं जहां पर बॉयलर, बॉयलर क्या बोलते हैं, बिजली का उत्पादन किया जाता है। नेक्स्ट तो होता है वाटर ट्यूब बॉयलर्स के एग्जाम्पल, यानी वाटर ट्यूब बॉयलर्स के सीरीज में कौन-कौन से बॉयलर आएंगे। तो वाटर ट्यूब बॉयलर्स के सीरीज में बैबकॉक एंड विलकॉक्स बॉयलर को रखा गया है, यानी बैबकॉक एंड विलकॉक्स बॉयलर के अंदर भी जो होता है वाटर ट्यूब बॉयलर्स होते हैं। स्टर्लिंग बॉयलर को भी वाटर ट्यूब बॉयलर्स के अंतर्गत रखा गया है। एंड नेक्स्ट जो है वह है सिंपल वर्टिकल बॉयलर को वाटर ट्यूब बॉयलर के सीरीज में रखा गया है। तो ये तो थे हमारे वाटर ट्यूब बॉयलर्स क्या होते हैं, क्या इसका विशेषता है और कौन-कौन से बॉयलर वाटर ट्यूब बॉयलर्स के अंतर्गत आते हैं, यह हम लोग आज discuss किए हैं। यदि आप लोगों को वीडियो अच्छे से समझ में आया होगा तो अपने दोस्तों को भी शेयर करिएगा ताकि आपके दोस्त भी इस वीडियो का फायदा उठा सकें। आप लोग इस डायग्राम को बहुत ही बेहतरीन तरीके से अपने कॉपी में बनाएंगे तो आप लोगों को जब भी कोई भी कंफ्यूजन होगा तो आप अपने नोटबुक में देखने के बाद अच्छे से याद कर सकते हैं। चलिए आज के लिए बस इतना ही रहने देते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम फिर से मिलेंगे नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।